बहुत बहुत स्वागत आप सभी का हमारे साथ स्टूडियो में आज मेहमान हैं डॉक्टर Garima mishra. आप मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर में महिला अध्ययन केंद्र में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और इनसे महिला अध्ययन से जुड़े हुए तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। बहुत सारे सवाल उठते हैं कि महिला अध्ययन क्यों करवाया जाता है, क्या आवश्यकता है, ये नई तरह का सब्जेक्ट है या बहुत अरसे से ये चल रहा है। और दूसरा ये कि Women Studies के साथ में जेंडर स्टडीज़ का भी हम नाम सुनते हैं, तो क्या ये दोनों एक ही चीज़ें हैं या कुछ फ़र्क है इसमें? ये बहुत ही व्यापक मुझे लगता है कि विषय होगा और इसमें किन किन पहलुओं पर पढ़ाई करवाई जाती है, इसका दृष्टिकोण या दर्शन क्या है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो स्वागत करते हैं डॉक्टर गरिमा आपका।
Thank you so much sir.
Akashvani परिवार आपका स्वागत करता है। आकाशवाणी के स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत।
आप सब आप सभी को नमस्कार और धन्यवाद मुझे मौका देने के लिए कि मैं इस विषय के बारे में लोगों से बात कर सकूँ।
जी, आपके बारे में मैं बता दूँ हमारे श्रोताओं को, जो भी बहनें हमारा प्रोग्राम सुन रही हैं, जैसे आपको मैं बता चुका हूँ कि मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय में आप महिला अध्ययन केंद्र में सहायक आचार्य हैं। उसके अलावा आपकी पढ़ाई भी इसी विषय में हुई है। लखनऊ विश्वविद्यालय से आपने Women Studies में पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया, उसके बाद पीएचडी में भी आपका यही सब्जेक्ट था। विकेंद्रीकृत सरकार में महिला प्रतिनिधित्व पर आपका शोध था। तो बहुत ही आपका इसमें अध्ययन का अनुभव है और आप पढ़ा भी रही हैं पिछले कुछ सालों से। ये जो स्टीरियोटाइप्स है महिलाओं को लेकर के और महिलाओं के अध्ययन को लेकर के कि महिलाओं का अध्ययन जो है वो कुछ होम साइंस जैसी चीज़ें होंगी। होम साइंस के बारे में भी हमारे स्टीरियोटाइप्स यही हैं कि रसोई में खाना बनाना या स्टिचिंग करना, इस तरह के जो काम होते हैं जो आम तौर पर जो हमारे पुरुष प्रधान भारतीय समाज में महिलाओं की जो भूमिका है वो सिर्फ रसोई या घर के कामों तक सीमित कर देने वाली होती है, उसकी ट्रेनिंग देने वाला जो जो सब्जेक्ट है होम साइंस उसको माना जाता है। तो महिला अध्ययन क्या महिलाओं के लिए अध्ययन है या महिलाओं को बेहतर गृहिणी बनाने वाला अध्ययन है या महिलाओं को बेहतर महिला बनाने वाला अध्ययन है या फिर महिलाओं को बेहतर इंसान बनाने वाला अध्ययन है या महिलाओं को पुरुष के बराबर खड़ा करने वाला अध्ययन है, ये किस तरह की पढ़ाई है, बताएँ इसके बारे में।
जी, बहुत ही बेहतर सवाल है और शायद बहुत बुनियादी सवाल है इस विषय को समझने के लिए। हमें किसी को जानने के लिए किसी भी व्यक्ति को, संस्थान को या विषय को भी थोड़ा उसका इतिहास जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम देखें कि इसकी शुरुआत रही कैसे होगी, तो मैं सिर्फ भारत पे ही रुकती हूँ कि भारत में इसका कैसी शुरुआत रही है।
जी बिल्कुल।
तो हमारे यहाँ सन 1974 में एक समानता की ओर एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कि भारत में महिलाओं की स्थिति पर रिपोर्ट तैयार की गई थी। 1974 एक मज़ेदार सा वर्ष था। पचहत्तर में हम इमरजेंसी देखते हैं।
जी बिल्कुल।
पचहत्तर से पचासी के बीच में संयुक्त राष्ट्र ने 10 साल का जो समय था, पूरे दशक को महिलाओं के नाम समर्पित किया।
इसी दौरान भारत ने पहले कदम उठाते हुए एक रिपोर्ट तैयार की, जिसको वीना मजूमदार ने उसको, उसकी चेयरमैन थी वो, और उन्होंने बताया इसमें कि महिलाओं की स्थिति क्या थी, जो कि बहुत ही अलार्मिंग थी, बहुत ही दयनीय स्थिति थी, चाहे वो आर्थिक तौर पे हो, सामाजिक स्थिति हो, आर्थिक स्थिति हो, हमारी सांस्कृतिक स्थिति, किसी भी, हम जिस भी सेक्शंस में हम अपनी महिलाओं की स्थिति को जब आकलन करने पहुँचे तो बहुत ही बुरी स्थिति पाई गई थी। उसके बाद से शुरू होता है महिला जो महिला अध्ययन है, इसको आप पढ़ाई में कैसे लाएँ, अनुसंधान में कैसे लाएँ, लोगों तक कैसे पहुंचाएँ, इसकी तैयारी शुरू होती है। सबसे पहला जो एक इंस्टीट्यूट आता है वो मुंबई में एसएनडीटी करके है, जहाँ सबसे पहला Women Studies सेंटर बनाया जाता है। उसके बाद दिल्ली में, मुंबई में और इसी तरीके से धीरे धीरे राजस्थान में कई सारे विश्वविद्यालय में इसकी शुरुआत की जाती है, जिसमें आपका राजस्थान यूनिवर्सिटी आता है, जोधपुर यूनिवर्सिटी आता है और उदयपुर में मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय भी बहुत पहले के दिनों में सन नवासी से इस पढ़ाई को लेकर, इस विषय को लेकर अपनी अग्रणीता को दर्ज कराया हुआ है। हम इसके एजुकेशन को लेकर 2018 में सक्रिय हुए हैं, लेकिन रिसर्च में, पब्लिकेशन में, ट्रेनिंग में और गांव-गांव जाकर लोगों को सिखाने में, भाइयों को, बहनों को, माताओं को बहुत सारी चीज़ों के बारे में जागरूकता करने में ये केंद्र बहुत अग्रसर रहा है। अब आपका सवाल था स्टीरियोटाइप पे कि सब्जेक्ट क्या है।
जी।
महिला अध्ययन अंतः विषयी सब विषय है, बहुत सारे विषयों से के से बना हुआ है, बहुत सारे विषयों में जाके उन विषयों के बारे में बात करके ये कुछ निकालने की कोशिश करता है।
जी, जैसे महिला अधिकारों में कानून की बात है तो वो लॉ में से निकाला होगा और कुछ होम साइंस से भी एलिमेंट्स लिए होंगे, पोषण से रिलेटेड, या फिर क्या इसमें मुख्य विषय क्या रहेंगे?
जी बिल्कुल। महिला अध्ययन, जी, महिला अध्ययन जब पढ़ाते हैं, चाहे वो ग्रेजुएशन में हो, एमए में हो, यूजीसी ने तो एमएससी कराने को बोला हुआ है, जबकि हमारे अभी तक कोर्स नहीं शुरू हुआ है भारत में, तो चाहे वो बीए हो, एमए हो या पीएचडी, एमफिल हो, उसमें हम महिला को सामाजिक स्तर पे देखते हैं, परिवार में कैसे उनका है, हेल्थ में देखते हैं। आप अगर देखेंगे कि भारत सरकार की बहुत सारे जो पॉलिसीज़ हैं वो महिला स्वास्थ्य पे हैं, मातृ और शिशु स्वास्थ्य पे हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है।
जी।
महिला के अधिकार कौन से हैं, कानूनी अधिकार कौन से हैं, चाहे वो मैरिज हो, अडॉप्शन हो, मेंटेनेंस हो, इन सारे अधिकारों के बारे में बात की जाती है। आर्थिक जो हमारा क्षेत्र है उसमें महिला जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में सबसे ज़्यादा है, असंगठित क्षेत्र में सबसे ज़्यादा महिलाएं हैं, लेबर फोर्स में महिलाएं कैसे काम कर रही हैं, इन सब चीज़ों को भी हम इसमें पढ़ाते हैं।
थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन दिया जा रहा है पंचायत राज में। इस चीज़ के बारे में कहाँ से इसकी शुरुआत होती है और कहाँ कहाँ हम इसको देख सकते हैं, उनका राजनीतिक स्तर पे क्या उनका कंट्रीब्यूशन रहा है, इसके बारे में ही बताया जाता है। तो अगर हम देखेंगे तो हमने समाजशास्त्र ले लिया, अर्थशास्त्र ले लिया, राजनीति शास्त्र ले लिया, हमने कानून की पढ़ाई कर ली, हमने स्वास्थ्य की पढ़ाई कर ली। इसीलिए इसको इंटरडिसिप्लिनरी अंतःविषयी बोला जा रहा है।
जी, लेकिन ये है कि केंद्र में महिलाएँ हैं, इसमें तमाम आपने जो डिसिप्लिन है जितने भी, उन सब के एलिमेंट्स लिए हैं, लेकिन वो महिलाओं से संबंधित है, यानी इस विषय के अध्ययन के केंद्र में जाहिर है कि महिलाएं ही हैं।
जी। जी, जब 1970 में इसकी शुरुआत हुई थी तो जाहिर बात है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि जब आया कि महिलाओं की स्थिति बहुत ख़राब थी, बहुत बदतर थी, तो हम देख रहे थे कि हमारे समाज में, क्योंकि हम दो वर्ग ही अभी तक लेके चल रहे हैं, पुरुष और महिला, तो जो दूसरा वर्ग था वो हर क्षेत्र में बहुत पीछे दिखाई दे रहा था। तो बात ये आई कि हम इनको समान अधिकार और समान अवसर कैसे प्रदान करें। तो बहुत बड़ा जो एरिया था वो हमारा पढ़ाई का था, शिक्षा का क्षेत्र था, आर्थिक उनको स्वावलंबन कैसे प्रदान किया जाए इस पे काम हुआ, और राजनैतिक उनको अधिकार कैसे दिए जाएं। तो तीन एरिया पे सबसे बड़ा काम किया गया। तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन दिया गया जिससे वो वहाँ पे आ सकें। आप देख रहे होंगे कि पंचवर्षीय योजना में लगातार पहले बात वेलफेयर की होती है, फिर डेवलपमेंट की होती है, फिर एम्पावरमेंट की होती है। आज आप देखेंगे घर घर में राशन कार्ड पे महिलाओं का नाम लिखा जा रहा है। उन्हें हर तरीके से, मतलब मानसिक तौर से लेके सामाजिक तौर पे उन्हें एक स्थिति में लाने की कोशिश की जा रही है सरकार द्वारा कि वो अपने आप को सशक्त महसूस कर सकें और दूसरे लोग भी कर सकें।
जी डॉक्टर गरिमा, एक चीज़ है कि ये बात तो सही है कि इसमें महिलाओं को को सशक्त करने के लिए या महिलाओं के सशक्तिकरण का जो जितने भी इसमें मुद्दे हैं वो सारे समाहित हैं, लेकिन इसकी जो पढ़ाई है या इसका अध्ययन है, इसका उद्देश्य क्या है?
जी।
क्या इसमें पढ़ने वाली महिलाएं, क्या पुरुष भी इसमें दाखिला ले सकते हैं?
जी जी बिल्कुल ले सकते हैं।
जी, यानी इसमें ये जो अध्ययन है इसके लिए इसमें सेंसिटाइज एक तो होगा, अगर कोई इसमें महिला अध्ययन पढ़ रहा है तो महिलाओं के अधिकार, महिलाओं के मुद्दों को लेके वो संवेदनशील होगा होगा।
जी बिल्कुल होगा। आप देखें, आ, मैं इसमें थोड़ा सा और जोड़ दूं अपनी बात को कि जब शुरुआती दौर में सबको लगा, जो हमारे यहाँ के एक्सपर्ट्स रहे होंगे सब्जेक्ट के, जो विशेषज्ञ थे, महिलाओं के बारे में बात हो रही थी, इसके थ्योरी सिद्धांत बनाए गए, नए नए टूल्स, नए नए टर्मिनोलॉजीज़ की इन्होंने उसकी व्याख्या की, पढ़ाई में, अनुसंधान में, एक्टिविज्म में, हर जगह लाए। लेकिन आप जब समाज में किसी बदलाव के बारे में बात कर रहे हैं तो उस समाज में हम सभी हैं। धीरे धीरे करके इसमें और सभी जो अलग वर्ग थे, वो चाहे आप महिला पुरुष देखें और थर्ड जेंडर देख लें, आज हम एलजीबीटी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, इन सभी लोगों को धीरे धीरे महिला अध्ययन का फैलाव हुआ और ये सारी बातें समावित की गई, बहुत विस्तृत होता गया।
जी, इसका दायरा बहुत विस्तृत होता गया।
और आज की तारीख में महिला अध्ययन अन्य विषयों के साथ, दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के साथ training, documentation, research, publication, teaching, इन सब एरिया में काम कर रहा है। और इसमें ये फिर से रूढ़िवादिता ही है हमारी कि हम समझते हैं कि महिला अध्ययन सिर्फ महिला के लिए है, सिर्फ महिलाओं के लिए नहीं है, इसमें पुरुषों के लिए भी है। और विश्वविद्यालय में जो एडमिशन्स होते हैं उसमें हमारे यहाँ लड़के भी आते हैं और लड़कियाँ भी आती हैं।
जी बिल्कुल। एक अ, महिला अध्ययन जैसे Women Studies है, उसके साथ में एक और तरह की पढ़ाई जेंडर स्टडीज़ है।
जी।
और कई लोग मेरे मेरे मैं भी अपने आप को शामिल मानता हूँ कि अभी तक इसका जो बारीक फ़र्क है उसको नहीं हम अंदाज़ा लगा पाए। ये दोनों अलग तरह के अध्ययन हैं और अगर फ़र्क है तो क्या फ़र्क है इसमें?
ये एक दूसरे से जुड़ा हुआ है कि आप ये समझें कि जब अपने शैशव काल में रहा था तो ये महिला अध्ययन था, जैसे जैसे ग्रोथ करते गए ये हम सबको समझ में आया, जो इसको पढ़ रहे थे, पढ़ा रहे थे, जो इससे जुड़े हुए थे।
जी। यानी ये बात तय है कि महिला अध्ययन ज़्यादा व्यापक है और जेंडर स्टडीज जो है वो थोड़ा सा दायरा उसका संकीर्ण है।
नहीं, हम इसे उल्टा समझते हैं।
उल्टा? अच्छा।
महिला अध्ययन है जो कि नारीवादी सिद्धांतों पे ज़्यादा बात कर रहा है, जो कि यूरोप से भी निकली, हमारे भारत से भी निकल के आई। वो जो हम जिसे हम कहते हैं ना कि हम अकादमिक क्षेत्र में पूरी तरह बात कर रहे हैं, वो सिद्धांतों के बारे में बात करता है। जब हम जेंडर स्टडीज़ में आते हैं तो हम समाज के हर वर्ग को लेकर चल रहे हैं।
जी।
इंक्लूसिव जो हम बात करते हैं, समावेशित तरीके से जो हम चलने की सस्टेनेबल जो बात कर रहे हैं, वो जेंडर स्टडीज़ है। जब Women Studies का दायरा बढ़ता है,
जी, यानी जेंडर स्टडीज जो है उसमें जेंडर न्यूट्रल है, न महिला है न पुरुष है, और महिला अध्ययन में फोकस महिलाओं पर है, महिलाओं के बारे में है, लेकिन सिर्फ उनके बारे में नहीं है, उसका भी दायरा काफ़ी विस्तृत है।
ना पुरुष है, महिलाओं पे है, उनके अधिकारों के बारे में है। इसे हम ऐसे देख सकते हैं कि वो तब बहुत ज़रूरी था। जब शुरुआत हुई तो वहाँ पे हम अगर देखेंगे तो जो बहुत बेहतरीन कानून बन रहे हैं, जो उनका उनमें जो संशोधन हो रहा है, जो हमारे यहाँ आंदोलन बढ़ रहे हैं, आप पूरे भारत में कहीं भी देखें, जैसे राधा कुमार ने अपनी किताब में बहुत अच्छे से लिखा है, स्त्री संघर्ष का इतिहास किताब में बहुत अच्छे से उसको बताया है, अलग अलग जगह के बारे में व्याख्यान करके।
हम्म हम्म। जी।
तो उन सब जगह पे तब बहुत ज़रूरत थी कि हम इस बात को पहले एक महिला जो सवाल है उसको मुख्य केंद्र में ला के बात करें, लेकिन जब तक फिर हम विकास नहीं करेंगे समय के साथ तो हम बहुत पीछे रह जाएँगे। तो ये विकास है और ये है कि सब समझें उस भेदभाव की बात को, जो भेदभाव जिसको लग रहा है कि हम भेदभाव सह रहे हैं और जिसे लग रहा है कि वो दूसरा वाला कर रहा है, वो चाहे जो कोई हो, हम समाज में जिसे भी देख रहे हैं एक दोनों स्थिति पे, जो एक लाभान्वित हो रहा है और जो एक पीछे रह जा रहा है, उन दोनों को समझना पड़ेगा।
जी। जी।
और जब तक दोनों नहीं समझेंगे हम आगे नहीं बढ़ सकते, हम वो समानता की तरफ नहीं बढ़ सकते। तो महिला अध्ययन बहुत इंक्लूसिव है और सबको लेकर बात कर रहा है। और ये जो हम बात करते हैं अनेकता में एकता वाली जो हम बात करते हैं, जो हम बहुत बार सुनते हैं, ये वो बातें हैं क्योंकि जो महिलाएँ हैं वो खुद भी एक समूह नहीं है। हम दो वर्ग देखते हैं, महिला और पुरुष। हम अगर देखेंगे तो जो राजस्थान में उदयपुर में आदिवासी महिलाएँ हैं उनकी ज़रूरतें और इन इनफैक्ट उदयपुर में शहरी क्षेत्र में जो महिलाएँ हैं इनकी ज़रूरतें बहुत अलग हैं।
यानी जो पूरे भारत की महिलाएँ हैं उनको एक होमोजिनस ब्लॉक मानना भूल होगी, वो एकात्मिक नहीं है, उनमें बहुत सारे लेयर्स हैं, विविधताएँ हैं।
जी बिल्कुल भूल हो गया।
जैसे आपने कहा कि जो ट्राइबल महिलाएँ हैं वो एक अलग वर्ग है, इसी तरह दूसरी जो महिलाएँ हैं दूसरे किसी समुदाय या समूह की वो अलग वर्ग है, शहरी महिलाएँ एक अलग वर्ग का निर्माण करती हैं।
जी। जी।
तो महिलाओं के भीतर भी बहुत सारे वर्गीकरण हैं और उन्हीं विशेष वर्गीकरणों के दायरे में उनका अध्ययन किए जाने की आवश्यकता है। उनको एक समूह मानना ठीक नहीं होगा।
जी जी बिल्कुल।
एक चूँकि समय हमारे पास हमेशा दिक्कत खड़ी करता है, तो एक सवाल मैं पूछूँगा कि भारत में जब महिलाओं की बात होती है तो तुरंत दो तरह के समूह इकट्ठे हो जाते हैं। एक तो कहते हैं कि भाई हम तो हमारी परंपरा में तो देवी माना गया है और भारत में मजबूत महिलाओं का अगर हम जिक्र करें तो उधर लोपामुद्रा, अश्वघोषा, मैत्रेयी से लेकर के और आज तमाम जो राजनीति, खेल और मिलिट्री में फाइटर पायलट भी बन गई हैं, तो भारत में कुछ अलग से करने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
और दूसरी तरफ नारी तेरी यही कहानी या अबला तेरी यही कहानी और ये वाली चीज़ है। तो क्या बीच वाला रास्ता हमें ट्रेड करना पड़ेगा? बीच वाला जो एक मध्यम मार्ग है उसकी तरफ देखेंगे तो हमें सच पता चलेगा? क्या सोचती हैं आप?
देखिए, जो हम जो आपने सबसे पहले बताया था, भारत में जो स्थिति है, लोपामुद्रा से ले लें, हमें गार्गी को लें, जो हम पढ़ते आ रहे हैं, वो एक सुखद अनुभव और सच्चाई भी है। जब हम इसी नारीवाद आंदोलन को जब हम देखते हैं अमेरिका में, जब 1920 के पहले हो रहा था, जब उनको पहली बार मताधिकार मिलता है।
जी, ये एक बड़ी विलक्षण बात है कि 1920 में वहाँ मिला और हमारे यहाँ भारत में बिना किसी आंदोलन आंदोलनों के हमारे यहाँ लोकतंत्र लागू होते ही मिल गया।
जी जी जी। आप जी, और और आप देखेंगे कि जब वो संघर्ष कर रहे थे, जब वो ये मान रहे थे कि महिला ऑफिस नहीं संभाल सकती, हमारे यहाँ एक महिला पूरा देश संभाल रही थी। मतलब जो कुछ चंद देश थे जहाँ पे महिलाएँ राजनेता थीं, भारत उसमें से एक था और बहुत पहले हो चुका था।
जी, तो ये एबरेशंस थे या कहीं न कहीं हमारे समाज में महिलाओं को लेकर के एक अलग दृष्टिकोण हमेशा से विद्यमान रहा है?
आ, मैं ये बहुत ईमानदारी से मानती हूँ कि ये कुछ हमारे पास अभी अपवाद थे।
अपवाद ही है।
अपवाद थे, क्योंकि अगर ये नहीं होते तो हम जो दूसरा वाला पक्ष है वो
जी, लेकिन यही अपवाद होते हैं जो आपको एक रास्ता दिखाते हैं और आगे बढ़ने के लिए एक रास्ता मौजूद है, इसकी हमेशा गुंजाइश छोड़ते हैं,
जी बिल्कुल, हमें इंस्पायर जी बिल्कुल बिल्कुल, और ये इंस्पायर करते हैं उन तमाम बच्चों को जो स्कूल में पढ़ रहे हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं, वो दिखाते हैं कि अच्छा हम वहाँ पहुँच सकते हैं।
ताकि आपके पास एक रेफरेंस पॉइंट होता है कि देखिए वहाँ ये हुआ है।
जी बिल्कुल। जी जी, और अभी बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन हम जिस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, सोशल मीडिया जितना नेगेटिव जा रहा है, बहुत कुछ ऐसा पॉजिटिव भी है जो हम कर सकते हैं। मैं उदयपुर में बैठे बैठे इस समय दिल्ली या एमपी में या यूजीसी के चेयरपर्सन जो बोल रहे हैं उनको सुन के बात कर सकती हूँ, और उनको कल मैं उनको सुन के आ रही हूँ जो यूजीसी के चेयरपर्सन हैं कि वो Women Studies के बारे में क्या सुनते हैं। तो ये चीज़ हमें बहुत आगे भी ले जा रही है, बहुत स्कोप दे रही है काम करने का, और होपफुली हम आगे इसमें काम भी कर पाएंगे।
जी। यानी अब जो स्पेस है वो काफ़ी सिकुड़ गया है, आपको लगता है कि आप के मतलब बहुत नज़दीक सब कुछ हो रहा है तो यहाँ भी हो सकता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो डॉक्टर गरिमा, बहुत हम धन्यवाद कहेंगे। जाते जाते एक छोटा सा सवाल जो मेरे मन में अभी भी है और जिसका बहुत संक्षेप में आपसे जवाब चाहूँगा कि आपका जो विषय है, आप जो पढ़ा रही हैं, उसमें चूँकि हम जो भी पढ़ाई करते हैं विश्वविद्यालय स्तर पर, उसमें गुंजाइश देखते हैं कि आगे क्या होगा, तो अकादमिक रूप से ही इसमें संभावना है रोज़गार की या फिर इसमें कहीं कई और क्षेत्रों में भी रोज़गार है, इस तरह के अध्ययन को कोई एडमिशन ले तो क्यों ले?
जी। जी, मैं पूरी कोशिश करूँगी छोटे में बताऊँ आपको। आ, महिला अध्ययन जब आप पढ़ते हैं तो आपके पास पाँच छः ऑप्शंस खुलते हैं, मोस्टली पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद से ही। पहला है आप पीएचडी करके अकादमिक क्षेत्र में आ जाए, जैसे मैं पढ़ा रही हूँ आज। दूसरा है आप एनजीओ सेक्टर में जाके काम कर सकते हैं, और उदयपुर भारत में हब माना जाता है हमारे एनजीओ सेक्टर में। तीसरा होता है संयुक्त राष्ट्र के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं, सरकार के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं।
जी जी बिल्कुल।
अच्छा, Women Studies केवल यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ा रही है, आपके बहुत सारे सरकार के ऐसे संगठन हैं जो पुलिस को ट्रेनिंग देते हैं, जो कोई और ऑफिशियल्स को ट्रेनिंग दे रहे हैं, एनसीईआरटी जैसे है, बोर्ड्स हैं, इनके यहाँ भी जेंडर स्टडीज़ के सेंटर्स हैं, आप वहाँ जाके काम कर सकते हैं। और आप एक स्पेशलाइजेशन करके इस पे पेपर लिख के आप किसी और विषय में भी जुड़ सकते हैं आगे चल के। तो Women Studies बहुत ज़्यादा स्कोप देता है। आखिरी लाइन है कि जहाँ पे जो अनछुआ एक जगह नहीं होती, जहाँ बहुत कुछ निर्माण नहीं किया है, आप वहाँ अपनी छोटी सी कल्पना से भी जो बनाएंगे वो बहुत नया और अनोखा लगेगा। तो ये क्षेत्र वैसा है कि जितने बच्चे जुड़ेंगे और आगे जाएंगे, वो जो कुछ भी करेंगे वो पहली बार होगा और वो नया होगा।
जी, बहुत शुक्रिया कहेंगे हमारे कार्यक्रम में आने के लिए और हमसे इतनी सारी बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you so much, thank you so much.